दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों रोजाना अपना Rashifal देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। Dhanu rashi वालों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 November 2023 दिन गुरुवार के आपकी राशि के दैनिक Rashifal के बारे में कि आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है, किन किन चीजों से आज आपको सावधान रहना होगा, किन किन चीजों से आज आपको फायदा होगा, आपकी आज LOVE लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और साथ ही साथ आज आपका भाग्यशाली अंक क्या रहेगा, भाग्यशाली रंग क्या रहेगा, आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे और साथ ही साथ आज आपके भाग्य का आपको कितना प्रतिशत साथ मिलेगा और साथ ही साथ आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, इन सभी की महत्वपूर्ण और सटीक जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन। दोस्तों आज किसी कार्यों को लेकर अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभावना पाई जाती है। यदि आप किसी तरह के कार्य योजनाओं को विस्तार करने की कोशिश करते हैं या किसी नए कार्य का शुभारंभ करना चाहते हैं तो उसमें आज आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है। साथ ही साथ आपको बता दें, घर के लोगों के बीच कुछ हल्की फुल्की नोकझोंक व मतभेद की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। किसी रिश्तेदार से संबंधित कोई अप्रिय समाचार आपको विचलित कर सकता है। धैर्य और संयम बनाकर रखना आपके लिए अति आवश्यक है। साथ ही साथ आपको बता दें, भूमि, भवन, वाहन आदि खरीदने के भी आज आपके लिए अच्छे योग बन रहे हैं। वैज्ञानिक दृष्टिकोण और उन्नत सोच आज आपको आगे बढ़ने में सहायता प्रदान करेगी। बड़े बुजुर्गों का स्नेह और आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहेगा। अगर कोई कोर्ट केस या फिर सरकारी मामला रुका हुआ है तो वह भी अब जल्द गति पकड़ेगा। साथ ही साथ आपको बता दें, आज अजनबी व अपरिचित लोगों से व्यवहार में लेन देन में सावधानी बरतने की आपको आवश्यकता है। खर्चों पर आप नियंत्रण रखें, इससे आपकी आर्थिक व्यवस्था में काफी हद तक सुधार आएगा। विद्यार्थियों में भी एकाग्रता का आज अभाव रह सकता है। साथ ही साथ आपको बता दें, जिस शुभ समाचार को प्राप्त करने के लिए आप काफी समय से प्रयास कर रहे थे, आज उसमें सफल आप हो सकते हैं। सिर्फ अपने कार्य को योजनाबद्ध तरीके से करने की आपको आवश्यकता है। साथ ही साथ नौकरी के लिए दी गई प्रतियोगी परीक्षा के परिणाम भी आज आपके पक्ष में आ सकते हैं। साथ ही साथ कोई नया निवेश करने से पहले अच्छी तरह उसकी जांच पड़ताल आप अवश्य कर लें। इस समय आर्थिक स्थिति कुछ मंद रह सकती है। घर के बड़े बुजुर्गों व वरिष्ठ सदस्यों के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना आपके लिए अति आवश्यक है। साथ ही साथ आपको बता दें, आपका स्वाभिमान किसी भी परिस्थिति में हिम्मत व साहस नहीं छोड़ने देता। यही आपकी सबसे बड़ी संपत्ति है। संतान की शिक्षा से संबंधित कोई महत्वपूर्ण कार्य होगा। इच्छित शिक्षण संस्थान में दाखिला भी मिलेगा। अनुभवी तथा जिम्मेदार लोगों का मार्गदर्शन आपको और अधिक मजबूत बनाएगा। साथ ही साथ विद्यार्थी हास प्रयास व मनोरंजन आदि के व्यर्थ के कामों में पड़कर अपनी पढ़ाई के साथ समझौता ना करें। साथ ही साथ पैसों के मामले में भी किसी पर भरोसा ना करना फायदेमंद रहेगा। राजकीय मामलों के कार्यों में बहुत सावधानी बरतने की आपको आज आवश्यकता है। साथ ही साथ आपको बता दें, आज आप अपने लक्ष्य के प्रति पूर्ण रूप से एकाग्रचित रहें, आपको सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। ज्ञानवर्धक पुस्तकों को पढ़ने में समय निश्चित होगा। साथ ही किसी आध्यात्मिक और प्रतिष्ठित व्यक्ति का आशीर्वाद व मार्गदर्शन भी आपको आज प्राप्त होगा। साथ ही साथ आज सामाजिक व राजनीतिक गतिविधियों से थोड़ी दूरी बनाकर रखें। इसमें समय व्यर्थ होने के अलावा और कुछ भी आपको प्राप्त नहीं होगा। दिल की अपेक्षा दिमाग से निर्णय लें। कोई पुराना उधार दिया हुआ पैसा भी आज तकाजा करने पर आपको प्राप्त हो सकता है। दोस्तों, साथ ही साथ बात करें आज आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, तो दोस्तों आपको बता दें, जो लोग अभी तक सिंगल हैं उनके जीवन में कोई प्यारा साथी आज दस्तक दे सकता है। अपने प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दूसरे को अच्छे से समझने का आज समय है। साथ ही साथ पारिवारिक जीवन आज सामान्य रहेगा। विपरीत लिंगी व्यक्तियों के प्रति आकर्षण होने की आज संभावना है, परंतु इसका असर आपके परिवार व व्यवसाय पर भी पड़ेगा। साथ ही साथ कोई पारिवारिक मनोरंजन और आमाद प्रमोद में प्रोग्राम बनेंगे। किसी बच्चे की किलकारी संबंधित सूचना मिलने से खुशी का वातावरण भी रहेगा। साथ ही साथ दाम्पत्य संबंधों में मधुरता बनी रहेगी। परिवार आपकी प्राथमिकता पर रहेगा। साथ ही साथ जीवन साथी आपकी परिस्थितियों में पूरी तरह से सहयोग भी देगा। साथ ही माता पिता व घर के बड़े बुजुर्गों का भी आशीर्वाद वह स्नेह आपके आत्मबल को बनाकर रखेगा। जय दोस्तों बता दें, प्रेम जीवन के लिहाज से आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा दिन साबित होगा। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका व्यवसाय करियर कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों आपको बता दें, कुछ समय से आप व्यापार में जी तोड़ मेहनत व परिश्रम कर रहे हैं। काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक परिणाम हासिल होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंधी नई योजनाएं भी बनेंगी। परंतु नौकरी में बॉस व अधिकारी के कोप का भाजन आपको बनना पड़ सकता है। साथ ही साथ कार्य क्षेत्र में उत्पादन बढ़ाने के साथ साथ उसकी गुणवत्ता पर भी ध्यान दें, क्योंकि आपका मार्केटिंग व संपर्कों का दायरा पहले से और अधिक विस्तृत होने वाला है। आपको आज ऋण भी लेना पड़ सकता है, परंतु फायदे के लिए ही होगा। आपको बता दें, आज कार्यक्षेत्र में मशीनरी, स्टाफ या कर्मचारियों से संबंधित कोई ना कोई परेशानी भी रहेगी। साथ ही साथ आंख मूंद कर विश्वास करना आपके लिए नुकसानदायक रहेगा। किसी अनुभवी व राजनीतिक व्यक्ति से विचार विमर्श अवश्य कर लें। कार्य क्षेत्र में गंभीरता से आपको निर्णय भी लेना होगा। आपकी छोटी सी लापरवाही से कोई बड़ा ऑर्डर भी निरस्त हो सकता है। इनकम टैक्स, कस्टम आदि से संबंधित कोई झंझट भी खड़ा हो सकता है। नौकरी में ऑफिस का माहौल बहुत सौहार्दपूर्ण रहेगा। साथ ही साथ बता दें, आज कामकाज को लेकर काफी मेहनत व संघर्ष भी करना आपको पड़ सकता है। ध्यान रखिए कि क्रोध और उत्तेजना के कारण कई बार आपके बनते बनते काम रुक जाते हैं। आपकी कोई व्यापारिक सूचना भी लीक हो सकती है, इस बात का आप ध्यान रखें। वैसे तो आपको बता दें, आज आपके लिए आकस्मिक धन लाभ के भी प्रबल योग रहेंगे। प्रतिस्पर्धाओं पर आज आप विजय प्राप्त करेंगे, जिससे आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। दोस्तों साथ ही साथ बात करें आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहने वाला है, तो दोस्तों आपको बता दें, आप अपनी सेहत की क्षमताओं को बनाकर रखते हुए आज अपने सभी कामों को पूरी शारीरिक क्षमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे। आज आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, किसी भी प्रकार की चिंता आप ना करें। दोस्तों साथ ही साथ बात करें आज आपके लिए शुभ अंक क्या रहने वाला है, तो दोस्तों आपको बता दें आज आपके लिए शुभ अंक रहने वाला है नौ, और शुभ रंग रहने वाला है गोल्डन और हरा। और साथ ही साथ बात करें आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे, किन किन उपायों को करने से आपको लाभ मिलेगा। तो दोस्तों आपको बता दें, यदि आज आप सफेद बत्तखों का आर्टिफिशियल जोड़ा अपने प्रेमी या प्रेमिका को भेंट करते हैं तो इससे आपकी लव लाइफ अच्छी रहेगी। और साथ ही साथ आपको बता दें, केसर का तिलक आज आप अपने मस्तक पर लगाएं, आपको लाभ मिलेगा। और दोस्तों साथ ही साथ आपको बता दें, यदि आज आप दूध या फिर दही का सेवन करते हैं कोई भी शुभ काम करने से पहले, तो आपको लाभ अवश्य ही मिलेगा। बहुत ही शुभ योग बन रहा है आज। कोई भी शुभ कार्य करें, किसी इंटरव्यू के लिए जा रहे हो या फिर कोई भी शुभ कार्य आप कर रहे हो या किसी कार्य को लगता है कि ये नहीं बन रहा, उस कार्य को करना चाहते हैं, दूध या फिर दही का सेवन करके करें, लाभ आपको जरूर मिलेगा, अवश्य लाभ होगा आपको। और दोस्तों साथ ही साथ बता दें, आज आपको आपके भाग्य का कितना प्रतिशत साथ मिलेगा। तो दोस्तों आपको बता दें, आज आपका भाग्य मीटर बता रहा है कि आज आपको आपके भाग्य का पूरे 92% साथ मिलेगा। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।